तो दोस्तों, आज मई की 12 तारीख है और आज का जो ये वीडियो है, ये बहुत खूबसूरत से एक इंडोर एयर प्यूरीफायर प्लांट और कह लीजिए कि फ्लावरिंग प्लांट, ऐसा पौधा जो सेमी शेड या इंडोर के लिए परफेक्ट है, हवा को शुद्ध करता है और साथ के साथ फूल भी देता है। तो परफेक्ट प्लांट है, बहुत हार्डी है, परमानेंट पौधा है, एक बार लगाने पर सालों साल चलता रहता है और बहुत इजी टू मल्टीप्लाई भी है। अगर आपने एक पौधा इसकी कोई सी भी वैरायटी का लाकर लगा लिया तो एक से सैकड़ों पौधे लगभग आप एक से दो साल की समय में ही बहुत जल्दी से तैयार कर लेंगे। तो कौन सा ये पौधा है, क्या इसका नेम है, चलिए आपको पास से दिखाता हूँ। ये जो आप देख रहे हैं ये पीस लिली का पौधा है, इसको पीस लिली बोलते हैं। और इस तरह से देखिए इसमें स्पैथ या फिर कह लीजिए फ्लावर्स निकल कर आते हैं, इसको स्पैथ बोलते हैं, ये इसमें फ्लावर्स रहते हैं। तो बिल्कुल आप कह सकते हैं कि एक नाग के फन की तरह स्नेक का जो फन रहता है, कुछ उस तरह से इसके जो फ्लावर्स हैं वो दिखाई देते हैं। बहुत खूबसूरत रहते हैं, सफ़ेद रंग में एक ही कलर इसमें निकल कर आता है, वो है वाइट कलर। रही बात ये जो आप मेरा पौधा देख रहे हैं, ये लगभग मेरे पास पिछले दो से तीन साल से है और अभी क्या है, अभी ये इस तरह से प्लास्टिक के दस इंच के गमले में लगा है। मोस्टली मैं जितने भी अपने पौधे ग्रो करता हूँ वो सारे के सारे इस तरह से मिट्टी के गमलों में, जिनको हम क्ले पॉट्स या टेराकोटा पॉट्स बोल देते हैं, तो इस तरह के या तो शैलो पॉट रहते हैं या बड़े दस या बारह इंच के गमले रहते हैं, या फिर कुछ कुछ गमले बहुत बड़े भी रहते हैं, जहाँ पर अगर आप देखिएगा ये मेरे गुलाब के पौधे हैं। तो अभी गर्मी का मौसम है, बहुत तेज़ जो गर्मी है वो पड़ने लगी है, टेम्परेचर लगभग 40 डिग्री के अबव है। इसी तरह से ये भी पौधा मैंने कुछ समय पहले तक जो है वो मिट्टी के गमले में ही ग्रो किया था, लेकिन क्या हुआ कि पिछले विंटर की शुरुआत में लगभग मैंने बहुत से अपने जो प्लांट्स हैं उनके जो रिपोर्टिंग का प्रोसेस है वो किया था। उस दौरान मैंने इस पौधे की भी शिफ्टिंग करनी थी, लेकिन मेरे पास जो पॉट्स हैं वो कम पड़ गए। उस वजह से इस पौधे की जो मैंने रिपोर्टिंग है, एक ब्लैक कलर का जो नर्सरी पॉट रहता है इसके अंदर जो है वो कर दी थी। तो ये पौधा बहुत पुराना है, पहले मेरे नीचे ग्राउंड फ्लोर पर रहता था, अभी लेकिन मैंने कहाँ पर लगाया, अभी इसको छत पर प्लेस किया है। तो ये मेरा सेकंड फ्लोर है। ये देखिएगा बैक साइड में अभी गर्मी का मौसम है तो सारे के सारे जो अडेनियम के पौधे हैं ये खिलने लगे हैं, बहुत अच्छे से भर कर फूल देने लगे हैं। और कुछ ये मेरे नए पौधे हैं जो अभी तीन चार दिन पहले मुझे गिफ्ट में मिले थे, इन पौधों को रिपोर्ट किया है, अभी तक ये स्टेबल नहीं हुए। आपके बहुत से कमेंट्स आए थे इनको प्लेस कहाँ पर करना होता है जब आप नए पौधे रिपोर्ट करते हैं, तो इनको सेमी शेड में रखना सही रहता है, लेकिन अभी मैंने क्या है इनको सनलाइट में जो है वो बाहर निकाल दिया है। नर्सरी की अगर प्राइस की बात करूँ तो पीस लिली के पौधे आपको नर्सरी पर वैरायटी टू वैरायटी जो है वो अवेलेबल रहते हैं, बहुत सी वैरायटीज़ में आते हैं। कुछ की लीव्स जो हैं वो बहुत पतली पतली रहती हैं, थिन लीव्स रहती हैं, कुछ की लीव्स बहुत ब्रॉड रहती हैं, बड़ी बड़ी रहती हैं। तो इस तरह से बहुत सी वैरायटीज़ हैं, लीव्स इनमें शाइनी रहती है, चमकदार पत्तियाँ रहती हैं, तो उस वजह से बहुत सी रेट्स भी डिफरेंट डिफरेंट इन पौधों के रहते हैं। कुछ वैरायटीज़ के जो प्राइसेस हैं वो लगभग हंड्रेड रुपीज़ के आसपास, कुछ के फिफ्टी रुपीज़ के आसपास, कुछ आपको फाइव हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड इस तरह से अलग अलग रेंजेस में जो है वो दिखाई देंगे।
बात करूँ लोकेशन की तो इन पौधों की लोकेशन ऐसी रहनी चाहिए, अगर आप इंडोर में प्लेस करते हैं, जैसे मैंने बताया इंडोर एयर प्यूरीफायर प्लांट्स की लिस्ट में आता है, तो किसी खिड़की के पास विंडो जहाँ पर ब्राइट लाइट रहे, सुबह सुबह की एक दो घंटे की धूप आए, वहाँ पर ये पौधे अच्छे से चलेंगे। अगर आप बिल्कुल इनको छायादार जगह में अंधेरे कमरे में लगा देंगे तो वहाँ पर एक तो आपको फ्लावरिंग में जो है वो प्रॉब्लम आएगी। इसके जो फ्लावर्स हैं वो गर्मी के मौसम में आते हैं, सर्दी के मौसम में ये जो पौधा रहता है ये रेस्ट या डोरमेंसी में रहता है। थोड़ा सा इसकी पत्तियाँ कह लीजिए पूरी तरह से ऐसी दिखाई देंगी जैसे पौधा अब नहीं बचेगा, थोड़ी सी लो हो जाती हैं पत्तियों की जो ग्रोथ है वो बिल्कुल रुक जाती है और लीव्स जो है बिल्कुल डल डल सी दिखाई देती हैं, वो इफेक्ट रहता है विंटर का। लेकिन जैसे ही गर्मी का मौसम आता है फिर से इसकी जो नई नई ग्रोथ है निकलने लगती है, नई नई पत्तियां भी निकलने लगती हैं। देखिएगा यहाँ पर जैसे इसकी जो नई लीव्स हैं ये अंदर की साइड से निकल कर आई हैं। ऐसे जो भी इंडोर पौधे रहते हैं, चाहे आप बात कर लीजिए अरिका पाम की, चाहे आप इस तरह से एग्लोनिमा के पौधों की या फिर पीस लिली के पौधों की, तो इनको क्या है, इनको ह्यूमिडिटी पसंद रहती है। इन पौधों को जब भी आप प्लेस कीजिएगा इंडोर में तो इनको वीकली एक से दो बार अच्छा मॉइस्चर, जो ह्यूमिडिटी के लिए जो मॉइस्चर का स्प्रे है, जो पानी का स्प्रे है, वो ज़रूर कीजिए। अभी भी देखिएगा अगर आप इस समय पर मैंने इस पौधे को जो है वो अच्छे से नहला दिया है, तो मैं इसको कहाँ प्लेस करता हूँ, मैं तो खैर इसको अभी के लिए यहाँ पर छत पर सामने तरफ रख दिया था, जहाँ पर ऊपर से तो डायरेक्ट सनलाइट नहीं आती, लेकिन अंदर जो है वो कह लीजिए रोशनी भरपूर रहती है। इसी तरह से पहले मैंने इसको यहाँ पर शेड में रखा था, इस तरफ केवल सुबह सुबह की एक आध घंटे की धूप लगती थी, बाकी सारा समय ये ब्राइट लाइट में जो है वो रहता था, उस तरह से इसको प्लेस किया था। तो अगर आप भी इस पौधे पर फूल चाहते हैं इस तरह से ही इस पौधे को प्लेस कीजिएगा। रही बात propagation की, इन पौधों की propagation या तो आप पानी में कर लीजिए, बिल्कुल ये पौधे आसानी से जो है वो मनी प्लांट की तरह पानी में चल जाते हैं। इनकी propagation कैसे की जाती है इन पौधों की, जो इस तरह से नीचे से देखिए बहुत सी जो नए नए जो पौधे हैं इनमें से एक पौधे में से निकल कर आते हैं, बेबी प्लांट्स कह सकते हैं। तो उनको रिपॉटिंग के समय जो है वो सेपरेट किया जाता है, चाहे आप पानी में लगा दीजिए, चाहे इन पौधों को जो है वो डायरेक्ट मिट्टी में लगा लीजिए। तो मिट्टी कैसी रहनी चाहिए, मिट्टी जो मॉइस्चर को होल्ड करे लेकिन पानी बहुत देर तक खड़ा ना हो। तो इसकी मिट्टी में एक हिस्सा जो है वो कोकोपीट, एक हिस्सा जो है वो मिट्टी का, एक हिस्सा जो है वो खाद का जो कंपोस्ट रहती है वर्मी कंपोस्ट, और एक हिस्सा जो है वो रेत का या सैंड का जो इसे हम कह देते हैं, उस तरह से इसकी जो मिट्टी है वो रेडी कर लीजिए। थोड़ी सी नीम खली आप चाहें तो बीच में ऐड कर सकते हैं, नहीं भी करेंगे तो चलेगा। एक परेशानी इन पौधों में आती है जब मौसम बहुत ज़्यादा ड्राई रहता है, जैसे मैंने आपको बताया कि ह्यूमिडिटी इनको पसंद रहती है, या फिर आप ओवर या अंडर वाटरिंग करने लगें तो इनकी थोड़ी सी लीव्स की जो टिप रहती हैं ये शो कर देती हैं कि पौधा किसी तरह की स्ट्रेस के अंदर है। ये देखिए यहाँ पर भी आपको दिखाई देगा, ये मॉइस्चर की डेफिशिएंसी से है, क्योंकि अभी टेम्परेचर हाई है, ह्यूमिडिटी मॉइस्चर जो है वो हवा के अंदर अवेलेबल नहीं है, तो इस वजह से क्या है इनकी पत्तियां थोड़ी सी झुलस जाती हैं, ज़्यादा पानी से भी झुलस जाती हैं। तो इसी वजह से मैंने आपको बताया इन पौधों पर जो शॉवर करना एक वीकली एक से दो बार जो है वो बहुत बढ़िया रहता है, इनको अच्छे से नहला दीजिए।
इंसेक्ट या पेस्ट की बात करूँ तो इनके ऊपर कुछ भी अटैक नहीं होता, बिल्कुल केयर फ्री प्लांट है, हार्डी प्लांट है, कम पानी में भी सर्वाइव कर जाते हैं, लेकिन अच्छा जो नमी हर समय बनी रहे तो उस कंडीशन में ये बहुत अच्छे सर्वाइव करते हैं। तो ये है दोस्तों इस पौधे की देखभाल। अगर बात करूँ एडिशनल फर्टिलाइज़र को लेकर, एडिशनल फर्टिलाइज़र के तौर पर वैसे तो इन पौधों को कोई बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं रहती, फिर भी अगर आप चाहें तो इस तरह से एक लीटर पानी में कोई अच्छा कोई भी आपके पास माइक्रो न्यूट्रिएंट रहे जिसमें थोड़ा सा एनपीके भी अवेलेबल रहे, इस तरह से बस तीन चार या पाँच एमएल जो है वो मिक्स कर लीजिए और मंथली एक बार भी दे देंगे, बहुत सफिशिएंट रहेगा। चाहे पौधे पर स्प्रे कर दीजिए, चाहे इस पौधे की जो जड़ों के अंदर है, मिट्टी के अंदर है, वो डाल दीजिए। तो बस दोस्तों ये थी इस पौधे के बारे में जानकारी आज की इस वीडियो में। इतना ही, जल्द ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.